दोस्तों नमस्कार। बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा ये monk mode kya hai, monk mode, monk mode, monk mode,
Monk mode. Monk mode.
Monk mode.
Monk mode. Monk mode.
अरे monk mode है क्या, ये समझाओ। अरे भाई monk mode कोई नई चीज नहीं है। मॉन्क का मतलब क्या होता है? सन्यासी, और मोड का मतलब उस विधि में आ जाना। तो हम जब सन्यास की विधि में आ जाते हैं तो हम सन्यासी हो जाते हैं एक तरह के। अब कुछ लोग कहेंगे सर आप सन्यासी बन गए क्या? अरे नहीं भाई, मैं सन्यासी नहीं बना। सन्यास का मतलब है कि किसी भी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आपने मन में एक लक्ष्य बना लिया कि मुझे ये प्राप्त करना है, उसके लिए आपने जितना भी तपस्या है, त्याग है, बलिदान है, वो सब करने का मन बना लिया है, तो आप ये कहा जाएगा कि आप monk mode में हो गए। और monk mode किसी भी चीज़ के लिए हो सकता है, आपकी पर्सनल फिजिक के लिए हो सकता है, आपकी फाइनेंशियल पोजीशन के लिए होता है, आपके फैमिली के रिलेशंस के लिए, आपके फ्रेंडशिप रिलेशंस के लिए, साथ साथ अपने सोशल सर्कल के लिए, आपके बड़े लक्ष्यों को हासिल करने के लिए कि मुझे बड़ा घर चाहिए, बंगला चाहिए, कोठी चाहिए, अच्छा बिजनेस करना है। तो monk mode का मतलब हो जाता है कि बंदा तपस्या में हो गया। और ये आपसे नया नहीं है, ये तो अनादिकाल से चला आ रहा है। भगवान श्री रामचंद्र के समय से चला आ रहा है। भगवान श्री राम ने भी तपस्या की थी, रावण ने भी तपस्या की थी। तो तपस्या तो हर व्यक्ति कर सकता है, जरूरी नहीं कि कोई पॉजिटिव पीपल हो वही तपस्या करेगा, नेगेटिव लोग भी तपस्या करते हैं। भगवान राम ने तपस्या की तो उनको षाडक धनुष मिला, रावण ने तपस्या की तो उसको पौलत्स्य धनुष मिला। पौलत्स्य धनुष मिलने के बाद रावण ने उसका दुरुपयोग किया और भगवान राम ने मानव रक्षा के लिए, है ना, पुरुषार्थ के लिए उसका इस्तेमाल किया। ऐसे ही अर्जुन ने तपस्या की तो अर्जुन को क्या मिला? आप मिला ब्रह्मास्त्र, मतलब ऐसी शक्ति जो पूरे के पूरी सृष्टि को नष्ट कर सकती है। जरूरी नहीं है कि केवल अर्जुन को ही मिला हो। अगर हम देखें अश्वत्थामा, तो अश्वत्थामा ने भी अर्जुन की तरह तपस्या की तो उनको भी क्या मिला? उनको भी मिला ब्रह्मास्त्र। लेकिन अर्जुन के पास एक शक्ति थी कि ब्रह्मास्त्र छोड़ने के बाद वो उस ब्रह्मास्त्र को वापस भी ला सकते थे। अश्वत्थामा के पास शक्ति नहीं थी, उनका ब्रह्मास्त्र छूट गया तो बस छूट गया, वापस लाने की शक्ति नहीं थी। तो जो भी व्यक्ति अपने जीवन में तपस्या करेगा, त्याग करेगा, बलिदान करेगा, चीजों को हासिल करने के लिए लक्ष्य केंद्रित रहेगा, समयबद्धता के साथ काम करेगा, वो उन लक्ष्यों को हासिल जरूर करेगा। दोस्तों आप लाइफ में जो भी हासिल करना चाहते हैं ना, उसके लिए बस तपस्या करने की जरूरत है, monk mode में जाने की जरूरत है। जैसे मैंने अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए monk mode किया, बस अंतर क्या है, मैंने आपको बता दिया कि monk mode कर रहा हूं। मैं हमेशा जो लक्ष्य बनाता हूं उसको हासिल करना चाहता हूं, उसके लिए मैं monk mode में आ जाता हूं। मतलब मुझे सिर्फ एक लक्ष्य दिखाई देता है कि मुझे हासिल करना है। मैंने जब स्मॉल स्केल बिजनेस कर रहा था, उसको लार्ज स्केल ले जाने से लेकर मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी बनाने तक के समय पर मैं monk mode में रहा। अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाने के लिए मैं monk mode में रहा। अपनी लाइफ को फिटनेस के रूप में ट्रांसफॉर्म करने के लिए मैंने अपने आप को फिट बनाया। कहाँ मैं 96 केजी का था, 47 इंच मेरा वेस्ट साइज था, मैंने अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया तो उस समय भी मैं monk mode में चला गया। 96 केजी से 67 केजी, 47 इंचेस वेस्ट साइज से 28 इंचेस वेस्ट साइज तक मैं पहुंचा। और अब, अब मैंने शुरू किया triple one days monk mode body transformation challenge. तो अगर आप भी ट्रांसफॉर्मेशन करना चाहते हैं, लाइफ को बदलना चाहते हैं, सफलता हासिल करना चाहते हैं, तो monk mode में जाएं।
Monk mode का मतलब ये कतई नहीं है कि आप एक तपस्वी बन जाएं और आप सब कुछ घर बार छोड़ के बैठ जाएं। जो लक्ष्य हासिल करना है उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए एक monk mode पेपर पर ड्राफ्ट बनाएं और उस पर निरंतर चलते रहें उन कदम पर। जैसे 111 दिन तक लगातार मैं सुबह 5 बजे उठूंगा और जो मेरा पूरा डे शेड्यूल है जो मैंने पहले दिन डिसाइड किया था monk mode के लिए उस पर काम करता रहूंगा और 111 दिन बाद मैं अपना डिजायर्ड रिजल्ट हासिल कर लूंगा। क्योंकि दोस्तों ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप लक्ष्य केंद्रित हों, समयबद्धता के साथ हों, अपने बनाए हुए टारगेट को अचीव करने के लिए जो कुछ करना पड़े वो आप करने के लिए तैयार हो, तो आप उसको हासिल ना कर पाएं, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप हर वो चीज़ हासिल कर सकते हैं जिसको हासिल करने का लक्ष्य और ध्येय आपने बना लिया। ज़रूरत है तो केवल डिसीजन लेने की। डिसीजन लें और स्टार्ट कर दें अपने बिजनेस को लेकर, पर्सनल लाइफ को लेकर, सोशल लाइफ को लेकर, फिटनेस को लेकर, अपनी हैप्पीनेस को लेकर गोल बनाएं, monk mode में जाएं। तो ये है असली monk mode.